Hello friends, educational fact channel में आपका स्वागत है। हाजिर है आपके लिए आज की खास अपडेट को लेके। एक बार फिर से जो आपकी हिमाचल प्रदेश राज्य चयन आयोग की वेबसाइट है वो पब्लिक कर दी गई है। जैसा कि इन्होंने पिछले वीक वीक कहा था कि हम अगले मंडे से जो है वो पब्लिक कर देंगे, वैसे फ्राइडे से कहा था, तो पब्लिक हो चुकी है और एक नोटिफिकेशन भी है जो वो जारी हुई है। वैसे अगर आप इस वेबसाइट में देखेंगे वो नोटिफिकेशन आपको अभी नहीं मिलेगी। साथ में इन्होंने रिजेक्ट लिस्ट भी जारी की है ओटीए का जो एग्ज़ाम करना है इन्होंने वन ज़ीरो सेवन थ्री का। लेकिन इसमें आज वीडियो में हम जो बात करने वाले हैं वो है आपका जब भी आपके एग्ज़ाम हो गए, जो भी नोटिफिकेशंस ये निकालेंगे एडवर्टीजमेंट वैकेंसीज़ की, तो उसके लिए आपको सबसे पहले जो है वो रजिस्टर करना होगा। जिस तरह से आप पहले पब्लिक सर्विस कमीशन या फिर आपका जो भी कर्मचारी चयन आयोग है उसमें आपकी जैसे आईडी बनती थी वैसे ही इसमें बनेगी, लेकिन इसमें थोड़ा सा डिफरेंट है। डिफरेंट ये है कि इसमें जब आप आईडी बनाएंगे तो आपका जो आधार है वो आपके पास होना ज़रूरी है, तो उसमें आपका ओटीपी आएगा पहले और तब जाके आपकी जो पर्सनल इन्फॉर्मेशन है वो आप फिलअप कर पाएंगे। तो किस तरह से आप अपना जो रजिस्ट्रेशन है वो इसमें कर सकेंगे, क्योंकि अभी शुरुआत ही है तो हो सकता है कईयों को पता ना लगे, तो इसलिए आपने वीडियो को ध्यान से देखना है। तो सबसे पहले गूगल या क्रोम ब्राउज़र को आपने ओपन कर देना है। आपने सिंपली सर्च करना है HPRCA। जैसे आप इसको सर्च करेंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। आपने फेक भी है इसमें, फेक तो नहीं कहेंगे, कुछ अदर्स है जो HPRCA के नाम से बनी हुई है, तो आपने उस पर नहीं जाना है। जो आपको सबसे पहली नज़र आएगी department of digital technology and governance की हिमाचल प्रदेश राज्य चयन आयोग की, आपने इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप इनके होम पेज पे पहुंच जाएंगे और कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको नज़र आएगा। यहाँ पे आपको दो जगह पे रजिस्टर होने की ऑप्शन नज़र आएगी। एक तो यहाँ पे आप देख सकते हैं रजिस्टर का जो लिखा हुआ है यहाँ पे आपको नज़र आ रहा होगा। दूसरा नीचे अप्लाई ऑनलाइन आपको नज़र आएगा एक कॉलम, जैसे आप थोड़ा सा स्क्रॉल अप इसको करेंगे यहाँ पे आप देख सकते हैं, और इस अप्लाई ऑनलाइन पे जाके आप यहाँ से भी रजिस्टर हो सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहले जैसे आप इसको क्लिक करेंगे तो आपके सामने दो जो ऑप्शंस है वो आ जाते हैं। यहाँ पे एक तो ऑफिसर लॉगिन का है, सिटीज़न लॉगिन का है, या फिर यहाँ पे सिंगल साइन ऑन है। यहाँ पे ये आपके लिए ऑप्शन है सिंगल साइन ऑन SSO, आपने इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपके सामने एक पॉपअप आता है जहाँ पे आपका जो यूज़र नेम है और पासवर्ड है वो आपसे मांगा जाता है। तो फिलहाल अभी आपके पास कोई यूज़र नेम पासवर्ड नहीं है तो आप कहाँ से फिल करेंगे, इसलिए आपने थोड़ा सा स्क्रॉल अप जैसे आप इसको करेंगे तो आपको यहीं नीचे नज़र आएगा न्यू यूज़र करके और sign up for citizen login. तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इस पर क्लिक करते हैं आपके सामने दो ऑप्शंस नज़र आ जाती है, आधार वेरिफिकेशन, पर्सनल डिटेल। यानी कि सबसे पहले आपको आधार वेरिफिकेशन करवानी होगी और उसके बाद आपको ओटीपी आएगा, उसके बाद आप पर्सनल डिटेल जो है वो फिलअप कर पाएंगे। इस पर आपका यहाँ पे चेकबॉक्स है, ये भी आपने चेकबॉक्स पे कर लेना है। यहाँ पे सबसे पहले आपको आधार नंबर डालना होगा, ट्वेल्व डिजिट का जो आपका आधार नंबर रहता है।
आधार नंबर डालने के बाद नीचे चेक बॉक्स को भी टिक करने के बाद आपने गेट ओटीपी पे क्लिक कर देना है। थोड़ा सा वेट करने के बाद जब आपका ओटीपी आपके पास आ जाता है तो नीचे वेरीफाई ओटीपी पे आपने चले जाना है और उस पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो आप अगले इंटरफेस पे चले जाएंगे। यहाँ पे आपको अपना नाम और आपका जो आधार नंबर है वो नज़र आएगा, साथ में नीचे फादर नेम भी आएगा, जेंडर नज़र आएगा, स्टेट नज़र आएगा, डिस्ट्रिक्ट नज़र आएगा। यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ का जो कॉलम है वो आपको ब्लैंक नज़र आएगा, वो आपने फिल करना है, सही आपने फिल करना है और उसके बाद आपने नीचे नेक्स्ट की ऑप्शन आएगी, वो आपने उस पर क्लिक कर देना है। नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं जैसे ही आप, तो यहाँ पे आपको नज़र आता है एक अगला इंटरफेस, जहाँ पे आपको अपना यूज़र नेम आपको एक प्रोवाइड कर दिया जाता है और ऊपर आपको नज़र आ रहा है मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी। ईमेल आईडी आपके लिए ऑप्शंस हैं, ऑप्शनल है, और जो आपका मोबाइल नंबर है वो आपके लिए कंपलसरी है और सही आपने मोबाइल नंबर डालना है, उस पर आप जो है ओटीपी आएगा वो आपने यहाँ पे फिल कर देना है। ओटीपी जहाँ आप फिल करेंगे वहीं सामने आपको वेरीफाई ओटीपी का ऑप्शन नज़र आएगी, यहाँ पे आपने वेरीफाई इसको कर देना है। यहीं नीचे आप जब इसे थोड़ा सा स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पे आपको पासवर्ड सेट करने के लिए ऑप्शन आएगी, वहाँ यहाँ पे आप चेक भी कर सकते हैं। जो ये आई बनी हुई है, जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं दो बार आपको पासवर्ड सेट करना है यहाँ पे, तो आप चेक कर सकते हैं कि मैंने दोनों बार सेम डाला है या नहीं डाला है। अगर सेम नहीं डाला होगा वैसे भी आपको एरर दे देगा, तो आप चेक कर सकते हैं। और इसके बाद नीचे सबमिट की ऑप्शन है तो आपने सबमिट पे क्लिक कर देना है। पेज नेक्स्ट चलने पे आपको यहाँ पे थैंक यू आ जाता है और आपका यूज़र आईडी जो है यहाँ पे शो हो जाता है और आपका पासवर्ड आपको पता ही है। नीचे लॉगिन की ऑप्शन आती है, आपने लॉगिन कर देना है। लॉगिन पे जब आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है। यहाँ पे पोस्ट अप्लाइड, करंट वैकेंसीज और फीस स्ट्रक्चर आपको नज़र आएगा। तो फीस स्ट्रक्चर की अगर मैं बात करूँ यहाँ पे, तो जो फीस रहने वाली है यहाँ पे, वैसे ये शो कर रहा है या नहीं वो देखने वाली बात रहेगी। यहाँ पे देख सकते हैं आप फीस स्ट्रक्चर कुछ इस तरह से रहने वाला है। फॉर फीमेल कोई फीस नहीं लगेगी और ex army ex serviceman sorry इनके लिए भी कोई नहीं लगेगी, विजुअल इम्पेयर्ड के लिए भी कोई फीस नहीं है। S C S T O B C B P L के लिए आपकी वन ट्वेंटी रहने वाली है, बाकी के लिए थ्री सिक्सटी आपकी फ़ीस रहने वाली है, जैसी एज इट इज़ जो आपकी राज्य चयन सॉरी कर्मचारी चयन आयोग की जो थी। तो इन सिंपल से स्टेप में आप जो है वो रजिस्टर हो सकते हैं। इसके बाद आपकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन वगैरह है वो ऐड होनी है इसमें। अभी मुझे कोई फ़िलहाल ऑप्शन नज़र आ नहीं रही है, तो जैसे ही वो अपडेट आती है इसमें कहीं ऑप्शन नज़र आएगी मुझे तो वो मैं आपको बता दूंगा। बाकी जब शायद वैकेंसीज निकलेगी तो शायद आपको यहाँ पे नज़र आ जाएगी आपकी जो एजुकेशन डिटेल है वो फिलअप करने की। तो इस तरह से आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अगर आप यहाँ से लॉग आउट भी कर सकेंगे, यहाँ पे आपको डैशबोर्ड पे क्लिक करना है। जैसे आप इस पर राइट साइड में थ्री लाइंस ऊपर नज़र आएगी, आपको इस पर क्लिक करना है। पहले यहाँ पे आपको आपका नाम नज़र आ जाएगा, यहाँ पे साइन आउट की जो ऑप्शन है वो आपको नज़र आ जाएगी, यहाँ से आप साइन आउट कर सकते हैं। फिर आपको दोबारा लॉगिन करना है तो लॉगिन करने के लिए आपको एस एस ओ पे क्लिक करना होगा। यहाँ पे आपको यूज़र नेम पासवर्ड जैसे ही आएगा यहाँ पे आपने डाल देना है। मोबाइल से भी आप लॉगिन कर पाएंगे, आपको ओ टी पी आएगा, उस तरह से आप लॉगिन कर पाएंगे। अदर में आपका आधार से भी आप लॉगिन इसमें कर पाएंगे। तो ये सारी ऑप्शन आपको नज़र आपको आ रही होगी। तो काफ़ी अच्छा इंटरफेस है। बाकी देखते हैं जैसे जैसे अपडेट इसमें भी होंगे और कोई नई अपडेट आती है तो वो भी हम आपके साथ साझा करते रहेंगे। तो फिलहाल अभी के लिए इतना ही, तो मिलते हैं अगली अपडेट के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।